सब्सक्राइबर्स और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दे अभी नंदन दोस्तों आज फिर हम आज ही रहें अपने बैंकिंग फैनिशल चैनल में और हम आज डिसकुश करेंगे अपने एक मोरेटरियम kashback योजना पर जैसे की आपको ने सना होगा कि फिलाल में अपने फाइनिंस ने एक मोरेटरियम kashback scheme स्टार्ट की थी यह जो इन अपने पिछले आंग में देखा कि ये जो स्कीम थी इसमें टूटल आर्ठ जो लून्स थी उनको सामिल किया गया था और जैसे कि हम देखा है मसमी लोन थे एजूकेशन लोन कंजूमर लोन क्रिटिट कार्ड होम लोन और कंजूमर डूरेबल लोन्स वो सारे लोन्स इसमें साम लिखिये गए थे तो अभी अपने उसी संदर्म में गवर्मेंट ने फिर से एक अपना क्लिरिफिकेशन दिया है कि इसमें किर्शी आधारित इग्री एंड याईड लोन इसमें सामिल नहीं किये गए हैं और उनके ऊपर कोई भी मोरोट्रियम में कैश बैक नहीं दिया जाएगा उस पीरिड़ में और जो एक्रियन याईड लोंस है यह किसी से संबंधित लोग आने मिशानों से संबंधित जैसा कि crop loan जो फसल के लिए लिया जाता है ट्रैक्टर या जो भी हर्टिकल्टर से रेलेटेड लून्स होते हैं वो सारे लून इसमें सामिल किये गए हैं तो नौन इलिक्जिबिल जो कस्टमर थे जिनको ये फैसलेटी नहीं मिलनी थी उसमें ये लोग भी सामिल होगा हैं मत और वो लून जिनका की टूटल एक्सपोजर मतलब टूटल आउटस्टेंडिंग या टूटल एक्सपोजर 29 फरवरी को दो कोड़ों से उपर था सारा मिलाकर अग्रिगेट मिलाकर और वो जिनका 29 फरवरी 2020 तक जो की एकाउंट एंपे डेक्लेर हो गयते तो वो सारे के सार की और किसी और किसी सम्मादित लून्स को एड़ नहीं किया रहे तो उसके संदर में धन्वास दोस्तों अगर आपको हमारा अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे हमें हमें फर्वर्वर्व हुआ